Hello and welcome back to my YouTube channel, hope you are all doing well. तो देखो, बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर इकोनॉमी के क्वेश्चंस को लेकर के आओ, इकोनॉमी की अलग से एक सीरीज़ चला दो, इकोनॉमी की प्लेलिस्ट बना दो। तो देखो, उन सारे के सारे स्टूडेंट्स की डिमांड को पूरी करते हुए आज हम यहाँ पर इकोनॉमी की सीरीज़ को ऐड कर रहे हैं। पार्ट वन यह वीडियो रहने वाली है, इससे आगे पार्ट वाइज हम वीडियोज़ को कंटिन्यू करेंगे। बाकी देखो, आप सभी को पता होगा कि कुछ जो एग्जाम्स होते हैं उनमें इकोनॉमी के क्वेश्चंस बिल्कुल ना के बराबर पूछे जाते हैं और कुछ में सिर्फ दो या फिर तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखो, मेरे को अभी जो है तो थर्टीन तेरह क्वेश्चंस ही मिले हैं। उन तेरह क्वेश्चंस में से हम जो है तो मैक्सिमम आपको पता ही होगा कि हम थर्टी या फोर्टी प्लस क्वेश्चंस तो बना ही लेंगे। तो देखो, ये वीडियो पार्ट वन रहने वाली है। I hope video आपको अच्छी लगेगी। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 171 से हम यहाँ पर देखो स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 171 है, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम भारत सरकार ने जो है तो किस वर्ष प्रारंभ किया था? अब देखो, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम भारत सरकार ने कब आरंभ किया था? तो ये किया था 2015 में। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब कुछ और जो है तो कार्यक्रमों की यहाँ पर बात कर ली जाए, जैसे make in India, make in India की शुरुआत जो है तो कब की गई थी? तो देखो, कई बार जो है तो इसकी पूरी की पूरी डेट पूछ ली जाती है। तो मेक इन इंडिया की शुरुआत की गई थी पच्चीस सितंबर, पच्चीस सितंबर 2014 को, 2014 को। उसके बाद बात कर ली जाए जन धन, जन धन योजना की, जन धन योजना की शुरुआत कब की गई? तो इसकी शुरुआत की गई 28 अगस्त 2014 को। उसके बाद बात कर ली जाए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की, तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो है तो कब शुरू की गई? तो यह 22 जनवरी 2015 को शुरू की गई। उसके बाद बात कर ली जाए उज्ज्वला योजना की, उज्ज्वला योजना यह शुरू कब की गई? तो देखो, यह शुरू की गई 1 मई 2016 को। तो देखो, ये तीन चार मैंने आपको योजनाएं बता दी, ये आपको बिल्कुल नोट रखनी है, ये हर बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। क्वेश्चन हमारा 172 है। चौदह बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है तो किस वर्ष किया गया था? अब देखो, यहाँ से एक और क्वेश्चन बनता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो कौन सा है कि, कि कौन कौन से वर्षों का संबंध जो है तो बैंकों के राष्ट्रीयकरण से है, यानी कि किस किस वर्ष जो है तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अब देखो, मैं सिंपली यहाँ पर आपको बताऊंगा। अब देखो, सबसे पहले 1949 में बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, सिर्फ आरबीआई का इसमें रा-, राष्ट्रीयकरण किया गया था, RBI reserve bank of India का इसमें राष्ट्रीयकरण किया गया था। उसके बाद 1969, 1969 इसमें जो है तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। कितने बैंकों का? 14 बैंकों का। उसके बाद 1980 में, 1980, 1980 में जो है तो 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। तो अगर आपसे पूछ लिया जाएगा कि कौन कौन से वर्षों का संबंध बैंकों के राष्ट्रीयकरण से है, तो ये तीन वर्ष आपको नोट रखने हैं, 1949, 1969 और 1980, 1980।
अस्सी। अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, चौदह बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? तो मैंने आपको अभी बताया 1969 में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। बाकी गाइस देखो आपको क्या करना है, आपको करना है वीडियो को लाइक और नीचे कमेंट करके हमें बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगेगी। देखो आपके, मैं हर बार आपको बोलता हूँ कि आपके लाइक्स और कमेंट्स हमें बताते हैं कि आप वीडियोज़ में कितने ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। सो मेक श्योर आप लाइक और कमेंट ज़रूर करें। क्वेश्चन हमारा 173 है। Tata iron and steel company TISCO का कारखाना देखो कहाँ पर है। अब देखो I think सभी को इसका पता होगा, Tata iron and steel company का जो कारखाना है वो है जमशेदपुर में। अच्छा, यहाँ पर अगर कारखाने की जगह हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो अब आप क्या करते, तब आपको इसका राइट ऑप्शन क्या करना था, मुंबई यहाँ पर टिक कर देना था। ओके, अब देखो Tata iron and steel company का कारखाना है जमशेदपुर में। जमशेदपुर है कहाँ पर? तो देखो जमशेदपुर है झारखंड में। देखो ये जो Tata iron and steel company है भारत की स्टील यानी कि इस्पात कंपनी है। ये पहले तो आपको पॉइंट नोट रखना है। अब यहाँ से जो भी क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं तो उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि इसकी स्थापना यानी कि Tata iron and steel company की स्थापना जो है तो किस वर्ष में की गई थी? तो 1907 में जो है तो इसकी स्थापना की गई थी। टिस्को की स्थापना जो है तो 1907 में की गई थी। ये पॉइंट आपको पहले नोट रखना है। फिर उसके बाद दूसरा क्वेश्चन बनता है कि इस कारखाने की यानी कि Tata iron and steel company इसकी एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी कितनी है, यानी कि वार्षिक उत्पादन क्षमता इसकी कितनी है? तो इसकी है 28 मिलियन टन्स, 28 मिलियन टन्स इसकी जो है तो एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी यानी कि वार्षिक उत्पादन क्षमता है। ये पॉइंट देखो आपको नोट रखना है। बाकी स्थापना अगर इससे पूछा जाएगा कि इसकी स्थापना किसने की थी, तो इसकी स्थापना की थी जमशेद जी टाटा ने। हेडक्वार्टर मैंने आपको बता दिया हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो ये है मुंबई में। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 175 है। क्वेश्चन सॉरी हमारा क्वेश्चन हमारा 174 है। एपीकल्चर जो है तो किससे संबंधित है? देखो मैंने बहुत बार ये वाले क्वेश्चंस आपको बहुत बार करवाए हुए हैं। एपीकल्चर किससे संबंधित है? तो 174 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मधुमक्खी पालन से जो है तो एपीकल्चर संबंधित है। अब देखो बागवानी किससे संबंधित है? तो बागवानी है हॉर्टिकल्चर से संबंधित। किससे? हॉर्टिकल्चर से जो है तो बागवानी संबंधित है। अच्छा, अंगूर की कृषि, ऑप्शन सी में यहाँ पर देके रखा है अंगूर की कृषि। तो अंगूर की कृषि किससे संबंधित है? तो यह है विटीकल्चर से। किससे? विटीकल्चर से यह संबंधित है। अच्छा, केंचुआ पालन है, केंचुआ पालन किससे संबंधित है? तो देखो केंचुआ पालन संबंधित है वर्मी कल्चर से। किससे? वर्मी कल्चर से। तो देखो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको नोट रखने हैं, ये हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अच्छा, रेशम उद्योग, रेशम उद्योग किससे संबंधित है, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 175 है। प्रथम अधिकृत जनगणना कब हुई थी? प्रथम अधिकृत जनगणना कब हुई थी? तो ये आपसे पूछा गया है। तो देखो पहली बार अगर पूछा जाए कि पहली बार जनगणना कब हुई थी, तो पहली बार जनगणना भारत में हुई थी 1872 में। 1872 में। बट यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, अधिकृत जनगणना, अधिकृत जनगणना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1881 में। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो 1872 में तो पहली जनगणना हुई थी। अब उस समय पूछा जाता है कि उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो जो है तो उस समय भारत के वायसराय थे। अच्छा, जब प्रथम अधिकृत जनगणना हुई 1881 में, तो उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो इस समय थे लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन, ये पॉइंट देखो यहाँ से आपको नोट रखना है। अब देखो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहली बार जाति आधारित जाति आधारित जनगणना कब हुई? तो देखो पहली बार जाति आधारित जनगणना हुई थी 1931 में। ये पॉइंट देखो यहाँ से आपको बिल्कुल नोट रखना है, ये बहुत बार एग्जाम में बनता है। अच्छा, 1931 में जाति आधारित जनगणना हुई। अच्छा, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो कि 1931 में भारत के वायसराय या फिर आप कह सकते हो, या फिर आप कुछ भी कह सकते हो, गवर्नर जनरल कह सकते हो, तो उस समय भारत के वायसराय या फिर गवर्नर जनरल कौन थे, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हो, क्वेश्चन हमारा 181 है। Which one of the following types of unemployment is common in Indian agriculture? तो भारतीय कृषि में निम्न में से किस प्रकार की बेरोजगारी जो है तो सामान्य है? तो देखो भारतीय कृषि में पूछा गया है, तो कृषि में पूछा गया है तो ये तो ये मौसमी बेरोजगारी जो है तो एक सामान्य प्रकार की बेरोजगारी आप इसको कह सकते हो। अब देखो मौसमी बेरोजगारी होती क्या है। अब देखो अभी अभी क्या मौसम चला है, अभी अभी देखो जून जुलाई में हमने मक्का बोया, जून जुलाई में हमने मक्का बोया है। तो अब हम इसको कब काटेंगे? अब हम इसको काटेंगे अभी पंद्रह पंद्रह बीस दिन बाद हम इसको काट देंगे, यानी कि आप कह सकते हो कि हम इसको सितंबर में काटेंगे, सितंबर में। अब देखो मक्का हमने बोया जून जुलाई में, जून जुलाई में, तो जून जुलाई के बाद दो तीन महीने दो तीन महीने हमारे ऐसे ही वेस्ट चले गए, तो इसी को कहते हैं मौसमी बेरोजगारी। अब देखो सितंबर में हमने इसको काटा, फिर उसके बाद नवंबर में हम नवंबर में हम बोएंगे गेहूँ को, गेहूँ को हम बोएंगे। तो नवंबर में गेहूँ को बोने के बाद हमारे तीन चार महीने वेस्ट चले जाएंगे, यानी कि देखो उसके बाद हम जा कर के मई जैसे में, मई अप्रैल या फिर मई में जा कर के हम गेहूँ को काटेंगे। तो देखो ये जो हमारे बीच में महीने वेस्ट जा रहे हैं यही होती है मौसमी बेरोजगारी। ये पॉइंट देखो आपको नोट रखना है। क्वेश्चन हमारा 182 है, who is the vice chairman of NITI Aayog? तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? अब देखो ये 2018 का क्वेश्चन पेपर है, तो यहाँ से ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था। अब देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है। तो देखो वर्तमान उपाध्यक्ष की अगर बात कर ली जाए तो वो हैं doctor doctor Rajiv Kumar. Doctor Rajiv Kumar जो है तो नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, यानी कि वाइस चेयरमैन है। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि नीति आयोग के चेयरमैन कौन है, अध्यक्ष कौन है, तो वो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ओके। उसके बाद यहाँ से कुछ और बात कर ली जाए नीति आयोग के बारे में। देखो नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो देखो नीति आयोग की स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई थी। कब की गई थी? एक जनवरी 2015 को। इसका हेडक्वार्टर अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, और आपको आपको कंफ्यूज करने के लिए क्या दिया जाता है? आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन ए में दिया जाता है दिल्ली, दिल्ली, और ऑप्शन बी में आपको दे दिया जाता है न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली। अब यहाँ से आप बताओ कि नीति आयोग का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो देखो नीति आयोग का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। ये पॉइंट देखो आपको यहाँ पर नोट रखना है, नीति आयोग का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये है न्यू दिल्ली में। ओके, फिर अगर बात कर लीजिए, अच्छा योजना आयोग, योजना आयोग की, योजना आयोग के स्थान पर ही नीति आयोग की स्थापना की गई थी। अब आप नीचे कमेंट करके बताओ कि योजना आयोग की स्थापना जो है तो कब की गई थी, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 183 है, regional rural bank are owned by, तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का स्वामित्व है। देखो ये जो रीजनल रूरल बैंक है, आरआरबी है, इससे जो है तो बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको मान के चलूँगा। अब देखो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का स्वामित्व जो है तो किसके पास है? तो देखो ये जो है तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के पास भी होता है, स्टेट गवर्नमेंट यानी कि राज्य सरकारों के पास भी होता है, और स्पॉन्सर बैंक यानी कि प्रायोजित बैंकों के पास भी होता है, यानी कि ज्वाइंटली यह सभी के पास होता है। Jointly by all of the above, संयुक्त रूप से उपरोक्त सभी के पास जो है तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का स्वामित्व होता है। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, फिर सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि रीजनल रूरल बैंक की स्थापना जो है तो कब की गई थी। देखो स्थापना का तो आपको पता होना चाहिए कि इसकी स्थापना दो अक्टूबर, दो अक्टूबर 1975 को हुई थी, 2 अक्टूबर 1975 को। उस समय हमारे प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो थे इंदिरा गांधी, यानी कि इंदिरा गांधी के समय जो है तो रीजनल रूरल बैंक की स्थापना की गई थी। अब देखो स्थापना तो की गई थी 2 अक्टूबर 1975 को, लेकिन यह लागू कब हुआ? लागू हुआ 1976, 1976। ये पॉइंट यहाँ से आपको नोट रखना है। अच्छा, एक और क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है कि रीजनल रूरल बैंक किस समिति की सिफारिश पर इसकी स्थापना की गई थी? तो देखो ये भी पॉइंट आपको नोट रखना है, नरसिम्हा समिति की सिफारिश पर जो है तो इसकी स्थापना की गई थी। ओके, ये पॉइंट देखो यहाँ से आपको नोट रखना है। अच्छा, यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बताओ, RBI RBI reserve bank of India की स्थापना कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है और यह किस समिति की सिफारिश पर जो है तो इसकी स्थापना की गई थी, ये आप सारे नीचे कमेंट करके बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा one seventy, one eighty four है, which of the following countries is not a member of ASEAN. तो निम्न कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है? अब देखो आसियान की यहाँ पर बात की गई है, आसियान की पहले तो आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, association of South East Asian Nations. Total इसमें कितने मेंबर होते हैं? टोटल इसमें है टेन मेंबर। अच्छा, वो टेन मेंबर कौन कौन से हैं मैं आपको सिंपली यहाँ पर बता रहा हूँ, आपको ध्यान से सुनना है। तो वो टेन मेंबर है Myanmar, Thailand, Singapore, Malaysia, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Vietnam और फिलीपींस। तो देखो यहाँ से आपको पता चल गया होगा कि इंडिया यानी कि भारत जो है तो आसियान का सदस्य नहीं है। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 179 आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये क्वेश्चन देखो मैंने आपको करवा दिया, अभी करवा दिया था।
देखो ये क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, रिपीट होते हैं, ये आपको देखो पता चल गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो है तो कब प्रारंभ हुई थी? अब देखो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब प्रारंभ हुई थी, तो ये हुई थी 2015 में। ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो मैंने आपको पूरी डेट बताई थी, तो पूरी डेट क्या है, 22 जनवरी। 22 जनवरी 2015 को जो है तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की गई थी। मैंने आपको देखो बहुत सारी योजनाएं बताई, जैसे make in India, make in India की स्थापना कब की गई थी, 2014 में। उसके बाद जन धन योजना, इसकी स्थापना कब की गई, 2014 में। उसके बाद मैंने आपको बताया था उज्ज्वला योजना, उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब की गई थी, 2016 में। तो ये तीन चार योजनाएं अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, इसलिए ये आपको बिल्कुल नोट रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, कृषि आय पर कर किससे संबंधित है? अब देखो कृषि आय पर कर किससे संबंधित है, केंद्र सरकार से संबंधित है, राज्य सरकार, स्थानीय निकाय या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। अब देखो 180 का राइट ऑप्शन क्या होगा, 180 का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, कृषि आय पर कर जो है तो राज्य सरकार से संबंधित होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, गेहूं देखो कौन सी फसल है। अब मैंने आपको बताया था कि गेहूं को हम बोते कब हैं, तो नवंबर दिसंबर में हम इसको बोते हैं, और काटते कब हैं, तो अप्रैल मई में जाकर के हम इसको काट देते हैं। तो देखो आपको पता चल गया होगा कि यह ठंड की फसल है। ओके, तो ठंड की फसल कौन सी हुई, तो ये हुई रबी की फसल। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 182 है, वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? तो देखो ये भी क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया था, इसी से रिलेटेड मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था। ओके, अब देखो वर्मी कल्चर किससे संबंधित है, सो 182 का देखो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, केंचुआ पालन से यह संबंधित है। वर्मी कल्चर किससे संबंधित है, तो ये केंचुआ पालन से संबंधित है। विटीकल्चर मैंने आपको बताया था, विटीकल्चर, विटीकल्चर किससे संबंधित है, तो विटीकल्चर है अंगूर उत्पादन से संबंधित। किससे है, अंगूर से यह संबंधित है। उसके बाद मैंने आपको बताया था हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर किससे संबंधित है, तो ये है बागवानी से संबंधित। उसके बाद मैंने आपको बताया था सेरीकल्चर, सेरीकल्चर, तो सेरीकल्चर किससे संबंधित है, तो ये है रेशम उद्योग से संबंधित है। अच्छा, आप यहाँ से नीचे एक को, क्वेश्चन जो है तो कमेंट करके बताओ, मत्स्य पालन, मत्स्य पालन, मत्स्य पालन जो है तो किससे संबंधित है, ये आप नीचे कमेंट करके बता दो। तो देखो गाइस, ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.